वेल्कम टू मैं चैनल मैं हूंनमौल और आज मैं बना रही हूं बहुत ही मज़े के बहुत ही क्रिस्पी चिकन वेजिटेबल रोल्स तो यह कैसे बनते हैं स्टाइट करते हैं जिल्दी से यह तो यह बनाने के लिए हमें सबसे पहले चाहिए यह रॉल पट्टी अराम से बज जल्दी अपलोड करूंगे घर पर कैसे बनाते हैं उसके लिए चिकन मैंने लिया था आदा किलो बॉनलेस उसको मैंने बॉयल किया है उसमें चिली सॉस स्वाय सॉस सिर्का तू टेबल स्पून डाल के काली मिट्ज हाफ टी स्पून और नमक हाफ टी स्पून डाल के बैसे जाने रख सब काली मिट्ए बन्न कोबिध लिया वा साथ जूस बारी चीन डाल के सिर्का तू टेबल स्पून डिया मैंने लिए लीकाफ सब्के लिए माली मिट्ज है यह बोहती ही जुल्दी बन चालती है और बन बोगिशा अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसमें डालेंगे सिर्का चिली कॉन इसमें डालेंगे काली मिर्च और नमर आप इसमें डालेंगे तक्रीबल 5 मिनिट के लिए पकाएंगे आप इसमें एक आलो को बॉइल करके मैश करके भी शामिल कर सकते हैं तो अब हम रोल बनाते हैं सबसे पहले हम रेंगे चिकन यह स्टफिंग जो हमने बना रहे हैं सबजियों के और चिकन के इसको रखेंगे ऐसे मैदा और पानी को मिक्स करके इसको बहुत अच्छे से बंद करेंगे तो अब बच्चों के लिए आप इसमें सेम स्टफिंग में आप इसमें बॉइल पोटेटो डाल सकते हैं अब शुरू करते हैं एक रोल पटी लेंगे और यह मैदा और पानी का मिक्स्छर बनाया हम आने सबसे पहले एक चमच रोल यह लेंगे स्टफिंग रहेंगे आप रिखेंगे और इसको यहां पर ऐसे बखाएंगे ऐसे बखाएंगे और यहां से बखाएंगे बहुत अच्छे से उगे खुल गई तो पिर ओएल में सब बिखर जाएंगे जब हम इसको फ्राइ करते हैं तब इसको बांच के टेंगे तो यह रोल तम के त्यार है ऐसे हम सारे बना लेंगे रोल्स हमारे बनके रेडी हैं आप इसे जुरूर ट्राइ करें और अपनी फैमिली के साथ शेयर करें यह बहुत जिल्दी बन जाते हैं तो मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक करें टेक कियर और बाइबाइ करें